सेकंड संडे नाइन्थ जून। आप सबने सुना, वीडियो आ भी चुका है कल रात पे ही। किसका? कागजी पति का। तो कागजी पति पूरी तैयारी में तैयार वैयार होके और पास में जहाँ पे किसी से बात हुई थी जिसने बोला था कि हाँ हाँ जो नेक्स्ट संडे आएगा उसमें हम आपको इस इस स्थल पे मिलाएंगे, मतलब अनब्लॉक हो गए जिज्जा जी, आए हाय मुबारक हो। <laughs> तो हेलो एवरीवन, एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के इस रंगारंग चकाचक प्रोग्राम में। अब चकाचक इसलिए क्योंकि कुछ लोगों ने एकदम चकाचक वाली बातें करी हैं, हम्म? तो बिना कोनो देरी के आज के इस रंगारंग कार्यक्रम में चलो चालाक लोगों के कुछ परतें खोली जाएं। हम्म, चलो भाई साहब करते हैं। तो भाई इनके कागजी पति का मतलब मिस्टर अंकुश और हमारी जिज्जी के, ए मिस्टर ये कर दूंगी वो कर दूंगी, मिस्टर तुम्हें क्या लगता है मैं दस दस बच्चे पाल लूँगी, इसलिए मिस्टर इनके साथ बहुत अच्छे से कनेक्ट है। हम्म, वो तो आप लोग भी जानते हो। खैर तो जी मिस्टर का मतलब हमारी जिज्जी के मिस्टर का जो हस्बैंड मतलब कागजी हैं, है ना, उनका जो टाइटल था वो था अर्ली मॉर्निंग रेडी हो गया। और आज तो सेकंड संडे था, तो भाई सुबहिया सुबहिया तैयार वैयार होके जो नियरेस्ट प्लेस बताया था उसके इर्द गिर्द कौन था? कागजी पति। क्यों? क्योंकि एक कहीं ना कहीं ये था कि शायद पिछले दिनों में किसी खास महिला ने, किसी खास लड़की ने वादा किया है कि हाँ हाँ क्यों नहीं, बिल्कुल, क्योंकि अब मैं पहले सेल्फिश थी। हमने इनका वीडियो भी देखा है और टाइटल अभी भी पढ़ा है, जाके आप देख सकते हैं जहाँ पे लिखा है कि सिर्फ अपने बारे में मत सोचो, फलान सोचो, ढमाक सोचो। बहुत एग्जाम्पल भी दिए थे रील के और गुरुवाणी के बहुत सारे। तो जिज्जी का कहना था कि सबकी खुशी में अपनी खुशी होनी चाहिए और उन्होंने भी लिखा था कि आपकी खुशी में मेरी खुशी। मैंने कहा था ना कि ये जो मैच्योरिटी और बड़ी बड़ी बातें हो रही हैं ना, ये कुछ ही दिन में क्लियर हो जाएंगी जब बिग बॉस वाली जिज्जी आ जाएंगी। और जैसे बिग बॉस वाली जिज्जी आई, भाई साहब एकदम से क्लियरिटी आ गई। हम्म? बिग बॉस वाली जिज्जी ने नया game खेला और सबको लेके पहुंच गई सोलन। वहाँ पे वो जो कौन से रेंटेड हाउस होते हैं, है ना, तो वहाँ पर जाके प्रचार प्रसार, उनका संडास, उनका कितने में का दे रहे हैं वो सारा क्वालिटी बताए रही और कुछ परसेंट दे के फ्री में रह रही। और प्लस आप सबको पता है कि भाई ग्यारह या बारह में जिज्जा जी की, मतलब हमारे नोना जिज्जा की मास्टरमाइंड की जादू टोना की होती है वेडिंग एनिवर्सरी।
तो अब पूरा कुनबा तो एक साथ नहीं बोल सकते हैं, पर हो सकता है कि घूमते घामते उधर से भाई बग्गा बग्गी भी आ जाएं दीदी और जीजा को बधाई देने। अब इसमें कोई दो राय नहीं है कि आ सकते हैं, क्योंकि बिग बॉस को खुश करने में सभी लगे रहते हैं। अब बिग बॉस को खुश करने के लिए तो बग्गी कहाँ से कहाँ चली आई थी। हालांकि लोगों ने बाद में समझाया कि बहन तूने बहुत गड़बड़ किया है काम, तुझको करना चाहिए था वहीं आ रहा, कहाँ चली आई इधर मुंह उठाए के, क्योंकि भाई यहाँ तो कुछ और ही चल रहा है प्रोग्राम, मम्मी जी को उठाए के चली गई कहाँ है। तो ये सारी कहानी तो ये सब तो आप सबको पता ही है दर्शकों। फिलहाल अगर हम मुद्दे की बात करें तो किस प्रकार से एक पिता फिर से लगातार बार बार झूठी अफवाहों का शिकार हो रहा है। माता जी तो खैर अपना वो काम कर रही थी जो करती रहती हैं दिन भर, खाना पानी बर्तन घर का पूरा सब कुछ सेट सुट करना है ना। तो कहीं ना कहीं उनके भी माइंड में आता होगा, कई बार वो यहाँ पर चीज़ें शो नहीं करती हैं। हाँ वो बात दूसरी है कि कुछ लोग तो आके लाइव यहाँ पर कर गए हैं, छोटी छोटी भड़ास को बड़ा बड़ा निकाल के, है ना। तो उनके ऊपर क्या क्या बीतती होगी, क्या क्या दिन भर माइंड में सोचा करती होंगी, क्योंकि हम सब ने अक्सर देखा है। अगर एक ज़मीनी हकीकत की बात करें तो भाई साहब देखिए, इनके जो कागजी पति होते हैं या तो कोर्ट कचहरी पुलिस थाना के अंतर्गत इधर उधर रहते हैं अक्सर, या फिर अपने दोस्तों में या फिर किसी से मिलने चले गए। क्योंकि जब इंसान इन सारी परिस्थितियों से घिरा होता है तो उसका घर में मन नहीं लगता, बाहर भी मन नहीं लगता, मन एकदम वो होता रहता है विचलित। तो जहाँ मन होता वो निकलता कि यहाँ अच्छा सुकून मिलेगा, अच्छा यहाँ सुकून मिलेगा, चलो अच्छा वहाँ चलते हैं। तो उसमें उस इंसान की भी इतनी बड़ी वो नहीं है, पर हाँ माता जी अकेली रह जाती हैं और वो घर का बेसिकली जो भी काम है वो पूरा करते करते उनका टाइम कब बीत जाता होगा पता नहीं, क्योंकि वहाँ पर ना कोई हेल्पर है ना ही का कोई घर का हेल्पिंग हैंड। वो बात दूसरी कि उनका जब बेटा होता है तो कुछ ना कुछ हेल्प करा लेता है किसी न किसी चीज़ में, है ना। लेकिन जो मोस्टली वर्क है कौन करता है आप सबको पता है, हुँ? मम्मी जी। तो अकेले में जब वो होती होंगी तो क्या सोचती होंगी, हम्म? तो ऐसी एक बात उनके मुंह से निकल गई थी, उस बात को मैं नहीं भूलती। हालांकि इनके बेटे मजाक कर रहे थे यहाँ पर ankush agnihotri, कुछ मम्मी ने बनाए पीले चावल, तो बोले मम्मी जैसी कोई मम्मी नहीं, कुछ ऐसा डायलॉग था। तो आंटी जी के मुंह से निकल गया था ऐसी मम्मी ना ही हो तो अच्छा है। उस बात में बहुत कुछ था, जो सोचने वाले हैं समझने वाले हैं वो समझते हैं कि उस बात का मतलब क्या था कि इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा मतलब सब कुछ होते हुए, सब कुछ करते हुए, पोता भी है, बहुरिया भी है, लेकिन ये सारी चीज़ें होते हुए भी आज उनके ऊपर दोषारोपण लग रहे हैं। इस एज में भी उनके ऊपर क्या क्या नहीं उंगलियां उठाई गई हैं और ज़िम्मेदार तो पूरे तरीके से उन्हीं को बताया जाता है, उनकी बेटी को और उनको, है ना। हालांकि सबके क्रियाकलाप जिम्मेदार है, छोटी सोच जिम्मेदार है, इस तरीके से डिसीज़न लेना जिम्मेदारी है, है ना। तो भाई साहब इस एज में वो क्या क्या अपने बारे में नहीं सोची हैं। सोचो अकेले रह रह के सोच सोच के उनका मन कितना कुताया जाता होगा। कई बार मैं ये सोचती हूँ कि यार इस एज में उनको क्या क्या नहीं सुनना पड़ रहा है, लेकिन नहीं, काश कि भगवान उनके साथ कुछ अच्छा कर दे, काश कि ये जो चीज़ें चल रही हैं इनका कोई दरकिनार निकल आए, इसका कुछ रिजल्ट निकल आए। क्योंकि भाई जनता जनार्दन का तो खैर चलो ठीक है, उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा ये इनकी इंटरटेनमेंट है या फिर इनकी लिए ब्लॉगिंग है, पर उनकी ज़िंदगी दांव पे लगी है, वो पिस रही हैं लगातार बार बार, अभी न जाने कब तक उनको सुनना पड़ेगा रोज़। फिर भी वो बहुत पॉजिटिव रहती हैं, अपने काम से मतलब रखती हैं और जब घर में अकेले होती होंगी तो ज़रूर सोचती होंगी, नो डाउट उनके मन में बहुत सारी बातें आती होंगी। हालांकि दीदी ने कई बार यहाँ पर दिखावा किया, इसीलिए मैं कहती हूँ यार कि इनकी किसी बात पे भरोसा नहीं कर सकते। कहा था ना ये खुशी दे नहीं पाएंगी कि तुम्हारी खुशी में मेरी खुशी। मम्मी जी से मैं कनेक्शन फील करती हूँ, मम्मी जी ने भी साइकिल कहा, मैंने भी साइकिल कहा और हम दोनों के दिल मिले हुए हैं जो तीस साल के लगभग होने हो गई हैं। उनके साथ पहले मुझे बहुत अजीब लगता था, मैं कंपेयर करती थी, लेकिन अब मुझे कनेक्शन फील होता है। ननन जी के बारे में बातें बोली गई थी, लेकिन वो सिर्फ बातें आज आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। टरू वालों आपसे बात करूँ, बाकी सब्सक्राइबर्स को तो पता है कि वो सिर्फ उस टाइम कंटेंट का पार्ट था, कंटेंट बनाना था, इस वजह से वो बड़े बड़े डायलॉग मारे जा रहे थे। जो भी कनेक्शन है, जो भी फीलिंग है कि सब कुछ अच्छा होगा, अगले वाले बर्थडे में बच्चे को मैं गिफ्ट दूंगी, पिता का गिफ्ट दूंगी, वो सब बातों में आपने कितना अटेम्प्ट किया। कितनी बार मैंने कहा कि गलतियां तो आपने करी हैं, लगातार करी हैं, बार बार करी हैं। अब इसका ये मतलब नहीं कि सामने वाला पक्ष दूध का एकदम धुला हुआ है, है उनसे भी गलतियां हुई हैं, लेकिन परसेंटेज देख लीजिए तो भाई साहब आपका तराजू ज़मीन में रख जाएगा। हम्म तो अगर आपने गलतियां बहुत ज़्यादा करी हैं तो आपने कोशिश कितना करी। अगर सामने वाला बिल्कुल कह रहा है कि ना मुझे तो तुम चाहिए भी नहीं करो, ना मुझे तो तुम्हारी ज़रूरत नहीं ना, तो भाई साहब आपने वो तरीका क्या अपनाया? अब मतलब कुछ कभी गिल्टी फील करा? ऑन कैमरा नहीं, वो तो डॉलर बनाने के लिए और अपनी इमेज को साफ करने के लिए कि हाँ भाई चलो यहाँ यहाँ जो धूल लगी उसको साफ कर लेते हैं।
उस चीज़ को लेकर मैं नहीं बोल रही हूँ। तुम्हारे पति ने भी बोला था कि जिसको अगर गलतियों का अपना रियलाइजेशन होता, माफ़ीनामा हो, चाहिए होता है तो वो पर्सनली बोलता है, ना कि सोशल मीडिया पे डॉलर बना के, हैं, ऐड बना के, हैं, नहीं होता। तो जो तुम्हारे पति ने भी एक हिंट दे दिया था, तो क्या आपने कभी मम्मी जी से पर्सनली जाके बात करी? हम्म <laughs> अच्छा, वहाँ पर्सनली जाने से बात करने से डॉलर तो बनेंगे नहीं दर्शकों, तो क्यों करना? तो आपकी तरफ से तो ज़ीरो, ज़ीरो का बड़ा ज़ीरो, हम्म, बिल्कुल ये इतना इनपुट लगाया गया जिसका रिजल्ट सबके सामने है और बेहद अच्छे तरीके से पता है जनता को भी। तो सौ की सीधी बात, नक्को बकवास जिज्जी की तरफ से कभी कोशिश की ही नहीं गई और वो हम सबको पता था। लेकिन जो कुछ नास पीटे टरो वाले आके यहाँ पे गरियाते थे कि नहीं जी उसको तो सेल्फ रियलाइजेशन है, वो नास बेटा ही नहीं ले जाना चाहता, वही घर नहीं बसाना चाहता। उम्मीद करते हैं तुम लोगों को क्लियर हो गया होगा। बात करें यहाँ सिर्फ और सिर्फ मैं टरो वालों से, क्योंकि तुम लोग यहाँ आके बहुत गंध लिख के जाते हो लेकिन जिज्जी के दिमाग को नहीं पढ़ पाते, या फिर तुम्हारा भी दिमाग इतना उथला है जो बातें समझ में नहीं आती, हम्म, कि कौन सी चीज़ें यहाँ सिर्फ ब्लॉगिंग के लिए हो रही हैं, कौन सी चीज़ें सिर्फ स्क्रिप्टिंग है, कौन सी चीज़ें रियल हैं, वो चीज़ें समझ में नहीं आती टरो वालों को। धीरे धीरे उनकी वीडियोस देखते देखते, उनका कंटेंट देखते देखते उनका दिमाग भी बस वैसा ही हो गया है। हम्म, खैर कोई बात नहीं। तो इनके जो पिताश्री हैं, मतलब बात अगर हम यहाँ पे करें झूठ की दीवानी की, कल एक किसी सब्सक्राइबर ने बहुत सारी अच्छी बात करी थी कि भाई अक्सर जब सोलन शिमला की बात आती है तो झूठ की दीवानी कहती हैं मेरे पापा के साथ बिताया हुआ ये टाइम। मम्मी जी कहती कि आज भी अगर तेरे पापा होते तो शायद हम शिमला में ही रह रहे होते, सोलन में कहीं रह रहे होते, हमारा घर कहीं यहीं होता। आपके पिताश्री को ऊपर वाले ने छीन लिया, जो भी स्थिति रही हो, भगवान न करे कभी के माता पिता का साया किसी से छूटे, लेकिन वो ऐसा हुआ। लेकिन आप सबको तो पता है कि आपकी बहन का जो बेटा है उसके पिताश्री हैं, और उसको एक करने के लिए आप लोग बिल्कुल कोशिश नहीं करें। जो है नहीं उसके लिए इतना ज़्यादा दुख मनाया जाता है जो कि पॉसिबल नहीं है आ पाना, हम्म, लेकिन जो है उसके ऊपर एक टेढ़ी आंख भी नहीं डाली जाती है कि काश हमारे पास जो नहीं, हम नहीं चाहते कि इस बच्चे के पास भी ना हो, वो भी इस बचपने से, हम्म, क्योंकि बड़ी जीजी के बचपन में तो उसने उन्होंने अपने पिता को देखा, पर एक छोटे बच्चे को जब छः सात महीने का था तो बिल्कुल पिता से दूर कर दिया गया। आपके पति ने भी रीज़न बताए कि जानबूझ के ऐसा चीज़ें क्यों की जा रही हैं, क्यों बच्चे को मुझसे बिल्कुल भी नहीं मिलने दिया जा रहा है, हुँ? सिर्फ और सिर्फ इसलिए नहीं मिलने दिया जा रहा है, बच्चा जानेगा, जब जानेगा तो अटैचमेंट बढ़ेगी, क्योंकि बच्चे जितना बड़े होते हैं, चाहे वो कार्टून देखें, चाहे वो स्कूल जाएं, उनको होता है mummy papa mummy papa mummy papa, और यहाँ पर सिर्फ मम्मी है। आज तक पापा से परिचय ही नहीं कराया गया है, पापा के बारे में कोई शब्द नहीं बोले गए, इवन ये तक नहीं बताया गया कि पापा कौन है। हालांकि इन्होंने एक दिन मिला और फिर वहाँ पे पहले तो भाई जब बच्चा मिला था तो भैया ही बोला था thank you भैया, जब ये कुछ लेकर गए थे, लेकिन इस बार इन्होंने खुद बताया कि मैं पापा हूँ, ये दादी हैं। तो जब मिलन मिलान हो गया होगा तो उसके बाद बच्चे के एक बार मिलने पे कितना याद रहेगा, और अगर उसको याद भी रहा होगा, उसने कुछ क्वेरी भी करी होगी जो कि अब करता है वो, तो बोले होगा नहीं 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 अंकल मजाक कर रहे थे, भैया मजाक कर रहे थे, क्योंकि ये कभी भी उस बच्चे को उसके क्लोज नहीं जाने देंगे। क्यों? क्योंकि इनके अंदर भाई साहब इनसिक्योरिटी है कि कल को बड़ा होके कहीं फिर वो सारी चीज़ों के लिए अटैचमेंट ना फील करे, इसलिए उसके दिलो दिमाग में सिर्फ और सिर्फ जहर घोला जाएगा। और ये सच्चाई है, ये हकीकत है। जिस बंदी ने अपने बच्चे को ये तक नहीं बताया कि आपके पापा हैं, चलो दादी और बुआ तो दूर की बात है, क्योंकि उनसे तो उनको इनकी इतनी ज़्यादा खुन्नस थी, लेकिन अब जिनके साथ घर बसाना चाहती थी, फिर से एक बार अपने आप को बीबी कहलवाना चाहती थी, उसके बारे में भी नहीं बताया कि बच्चे को ही अटैचमेंट हो तो अगर वो पापा पापा करे तो पापा के अंदर किसी प्रकार का कुछ बदलाव आए, पापा के अंदर कुछ लगा हो, लेकिन भैया कहलवाएंगी ये तो परिचय ही ना देंगी। हम्म कल को बच्चा बड़ा हुआ तो कहीं भाई मम्मी जी को और इधर के लोगों को, इनके जो है डायपर को, इनके जो है जिम जैम बिस्किट को और इनके जो खाने पीने दूध के पैसे को भूल के उधर ना चला जाए। इसलिए पापा से दूरियां बेहतर हैं, पापा से दूरियां बेहद है ज़रूरी। आप सब सोच लो किस किस तरीके से दिमाग लगाया जा रहा है, किस तरीके से कि अभी ये छोटा बच्चा है, अभी से इसके माइंड में ऐसी चीज़ें, और हंड्रेड टेन परसेंट पिता को लेकर अगर वो कोई क्वेरी करता होगा तो किस प्रकार की चीज़ें उसके दिमाग में डाली जाती होंगी, ये बिल्कुल भी नहीं सोचते होंगे कि ये छोटा बच्चा है। हम्म अभी वो छोटा बच्चा उस वाले हाउस में रह रहा है, कभी यहाँ रह रहा है, कितना उसका एजुकेशनल या फिर माइंड ग्रो हो पा रहा होगा, कितना लोग ये एक्टिविटी कराते हैं। हम तो कभी पजल्स वगैरह या फिर जो इस प्ले ग्रुप में होता है वो हमने कभी उस बच्चे को करते नहीं देखा, ना वो एक्टिविटी वाले उसके साथ हमने खेलते देखा। हाँ, हम लोग शाम हो गई है मिट्टी में खेलने जा रहे हैं, हम लोग दूसरी शाम हो गई मिट्टी में खेलने जा रहे हैं, हम लोग तीसरी शाम हो गई मिट्टी में खेलने जा रहे हैं। इसके अलावा इनके घर में एजुकेशनल एक्टिविटी हमने तो कभी करते हुए नहीं देखा, ना ही वैसे पजल्स, ना ही वैसे कुछ अल्फ़ाबेट हमने पड़े बड़े देखे, खिलौने देखे हैं इधर उधर कुछ पड़े हुए, हाँ कुछ कार्ड्स टाइप के ज़रूर हैं आ आ ए, ए वाले, है ना, तो वो एक आध दिन देखे हैं, वो जो नीचे हम बिछा के रख करते हैं, ये वाला रूम बहुत मेस पड़ा है, हम सही करते हैं फलान ढमाक, तो वहाँ पे हमने ज़रूर देखे हैं। हुँ? तो ये सारी चीज़ें अभी यहाँ फिर वहाँ फिर देखो कहाँ कहाँ, कभी सोलन, कभी शिमला, कभी पटना, कभी आईआईटी कानपुर, कभी इतने दिनों में वो बच्चा कहाँ कहाँ घूम चुका है, हैं? आप सबको बेहतर ढंग से पता है। तो उस बच्चे को इतने दिनों में, मतलब जो दस महीने इनके पति जी ने गिनाए, इनके कागजी पति ने गिनाए, उसमें सिर्फ दो बार मिलने का अवसर आया और उसके अलावा जिज्जी की ज़िंदगी में सिर्फ समस्याएं और सिर्फ कठिनाइयाँ आई। टरू वालों सोच के देखना, कानून ना सबके लिए एक समान है। अब तुम लोग कहोगे कि यह है पालिश, यह है खिलाइस, यह है दूध लाइस, यह है डायपर लाइस, तो भाई जो लेके गया है वही आएगा है। अब कोर्ट कचहरी वाला जो पड़ी है तो भाई वकील ने भी तो बोला कि जब तक लीगली कुछ नहीं होगा अथॉराइज्ड तब तक कुछ आदान प्रदान नहीं करना है। हालांकि लास्ट टाइम जो बर्थडे में दस हज़ार रुपये का कुछ आदान प्रदान हुआ था गिफ्ट के रूप में, तो उसको लेकर भी वकील ने गुस्सा किया था कि भाई आपने ऐसा क्यों किया जब ये सब कोर्ट में चल रहा है। क्योंकि हमारी जज्जी भी कहती है जो भी होगा अब हम तो लीगली ही जाएंगे, हम जो भी एक्शन लेंगे लीगली होगा, जो होगा वकील कोर्ट के द्वारा होगा वही हम मानेंगे। तो उधर से भी तो लीगली बहुत कुछ होता है। हालांकि वाईटी पर भी एक कोर्ट लगता है समय समय पे गाली गलौज वाला, उसमें बहुत सारे लोग जज बन जाते हैं, वकील बन जाते हैं और अपने नियम सुना देते हैं कि इतने साल में, ढाई साल में सिर्फ दस हज़ार रुपये ली हैं, पाँच सौ रुपये एक तो बहुत मजाक उड़ाया गया था, लेकिन दस हज़ार का तब चर्चा में आया जब इनके पति परमेश्वर ने बताया। तो दस महीनों में सिर्फ दो बार मिलने का जो अवसर मिला है, इसके रिगार्डिंग अब इनके जो है पिता, मतलब बच्चे के पिता, मैं तो कहती हूँ कि वाकई में इस बार जज के सामने अपना पूरा पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं कि आप अपनी बातें नहीं रख सकते हो, अपनी बातों को पूरे तरीके से रखो, इस तरीके से रखो कि भाई लोगों के दिमाग में चीज़ें आ जाएं, लोग समझें और वहाँ पे जो जज हैं वो बेसिकली इस चीज़ को समझें कि वाकई में कौन घर बसाना चाहता है और कौन यहाँ पर त्रिया चरित्र करके इस प्रकार का खेल खेल रहा है। दस महीने में सिर्फ दो बार, जज साहब आपको भी समझ में आना चाहिए कि ये कौन कर रहा है कानून के साथ खिलवाड़, किस वजह से इस केस में डेट पे डेट बढ़ती जा रही है। तो इस बार इन्होंने कहा भी है कि हम ना पूरे तरीके से क्लियरिटी के साथ अपनी बात को रखेंगे, क्योंकि भाई साहब बहुत दिनों से कौन game खेल रहा है, कौन क्या कर रहा है मुझे पता चला है। और लगातार बार बार जिसको मिलाना होता है इस प्रकार के क्रियाकलाप नहीं करता सेम डेट पे। और भाई तैयार होने के बाद मुँह जबानी जबान देने के बाद भी जो लोग मुकर गए, वैसे इनकी ज़ुबान की कोई कीमत नहीं है। लगभग हज़ारों बार यहाँ ना वाईटी पे इन्होंने अपनी ज़ुबान दी है टाइटल के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से, लेकिन आज तक एक भी अपनी बात पे खरी नहीं उतरी। तो ऐसे लोगों की ज़ुबान की कोई कीमत नहीं होती, वो तो आप लोग जानते हो। लेकिन हाँ, बस इतना ही कहना चाहूँगी कि जिज्जी अब ये बंद करो game, आपका ये game ना बहुत ही ज़्यादा गंदा हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा। आप क्या चाहते हो पूरे तरीके से क्लियर करो। इस प्रकार का तमाम लोग तो यही कह रहे हैं कि भाई आप अपना लॉयर चेंज कर दो, क्योंकि पहले भी बोला था हम्म, और उनका कहना कि परेतिन का लॉयर बेस्ट है, तभी वो कोर्ट का ऑर्डर के खिलाफ चला जाता है, साम दाम दंड भेद अपनाता है। जो कोर्ट कहती है प्रीति परेतिन का जो भी है, हमारी परेतिन जिज्जी, उनका वकील बेस्ट है, तो अब उससे बेहतर वकील आपको ढूंढना होगा। आपका वकील ना कुछ अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है। तो बस यही है कि नहीं मिल पाए इस बार भी, ज़रूर सेकेंड संडे बीत गया और ग्यारह को शायद इनकी हियरिंग है, तो अब उसमें जो भी अब इनका हो सके, क्योंकि हमेशा न जाने कितने ऐसे संडे बीते हैं इनके वकील के द्वारा भी पहले प्रॉमिसेस करे गए, बातें भी की गई, बाद में भाई साहब वकील के द्वारा कोई वार्तालाप नहीं हो पाई, फ़ोन ही नहीं उठा। तो अब क्यों उठेगा, क्यों? क्योंकि भाई साहब जब ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता तो बेहतर है फ़ोन को अवॉइड किया जाए। तो ये सारी बातें रखनी चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि जानकारी तो देनी चाहिए जो भी रीज़न है, जानकारी तक नहीं दी गई। अगर इसी साइड में जिज्जी होती तो इतना ज़्यादा नौटंकी ड्रामा, इतना ज़्यादा इमोशनल खेला खेल जाती कि का ही बताऊँ। बाकी आप सबको का लगता कमेंट करके ज़रूर बताना। अभी के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।